बीड़ी हमारे से भी ज़्यादा लंगड़ी लुली हो चुकी है मेलाउं को वीक मनाया आज मस्ला यहां पर यहां पर यह का जारहा है हमें दिव्यांगों को कोई उनको अधिकार भी मिल रही सिर्फ दिव्यांगों कहने से उनके मसले हल नहीं होने वाले हैं आज बातच्चित करते हैं क्या आपको लगता है विकलांगों से दिव्यांगों तक कह देना एक लेवल उपर बढ़ा देना हम ने सिर्फ नामी दिया गया और कुछ भी नहीं है हमें पैटसा हजार पे मिर्तियों से होता किया अब बताओ एक महिना गोर में सरकार से बोले कह जार से महिना चला सकती है अपना हम उससे क्या करेंगे हम पड़े दिखिया है उसके बाद भी बेगा रहा है हम अब फिसले बार फर्मिरी में एक अवता बैठे थे तरक अब तीन कोटा होता है कि अगर आप किसी भी तरह को कोई काम कर रहे हैं कोई नौकरिया निकलती है उसमें विकलांग कोटा रहे हैं अब मेरे का सोचल वेल्फेर डिबार्टमेंटर वो बोलता है यह अपना लिपा आपका डिबार्टमेंटर अफिस है वो बोलते हैं पर करते बिल्कुल भी नहीं है एक और भाई मेरे साथ में मौजूद हैं भाई क्या लगता है कि अच्छे दिन के आने की कोई उमीदे रह गई हैं अच्छे उम्मीदे नहीं रह गई हैं फुरे दिन आने की उमीद हो गई है बहन जी हम मरने के लिए आच गया है मीडिया भाई राद दिन हमारे लिए मैनट कर रही है और राद दिन मेरी आवाज को परदान मंतरी तक पहुछा रही है मीडिया भाई मीडिया वाइट के लावा या कोई सरकारी करमचारी कोई अत्कारी आज बिकलांग दो गिन दे भूके बठे है उसने कोई अत्कारी एक करमचारी जा करके एक कपचाए एक बिकलांग को पिला देता है तो सरकार को गुनेगार थे अब हम जंग लड़ने के लिए तक जा रहे हैं हम पेना माचोक तक जा रहे बजी लगता है क्यूंकि आपने उस दिन भी वहाँ पर जाकर बैटे थे वहाँ पर ना मैडम हीचे आई ना उन्होंने आपके लिफ्ट ओपन की आपको लगता है कि आपके बात आप सुनी जाएग लगता है कि कोई अधिकार जो है मिलने बाकी है या अधिकारों के लिए लड़ना पड़ेगा। कि हैं विकलाध के गहर में कि क्या हालत इस गर के अंदर हम sevज पूछे आके हम लड़ने के लिए त्यार है हम लोग बता रहे हैं कि हम किस हालत से गुजर रहे हैं बताना भी चाहते हैं आते हैं पर ना तो हमारी बात को सुना जाता है ना समझा जाता है बात ये है कि इस समय हर कोई जो है वो सड़कों पर हैं पर सवाल ये होता है कि बया जब ये लोग सड़कों पर आजाए तो फिर आखिरकार और किसकी रह गई पूंच-ई जिस्में आप उनको भी आना जब बागी रह जाएगा एक शक्स जो कहीं ना कहीं अपने अधिकारों के लिए किसी के लिए लड़ने के लिए अब और कितने दिन शेश हैं हर जगा पर दो आप पहुंच गए हैं मैडम यह कहते हैं हम अपने हग के लिए अब यह लागबगन हमाने फैसला लिया कि यह आखरी लड़ाई है इसके सिवा हम आज डैकां को गेरने के लिए जा रहे हैं मनगलवार को राजबान को गेरने के लिए जाएंगे अगर उससे भी हमारा मसाला और मसाहिल हाल नई हुए हम पर द्यान नहीं दिया गया तो उसके बाद हमारा सिठाफध जानतर हमांद पर जाने के लिए अगर वहाँ से भी हमारे दरने से कुछ असर नहीं पड़ेगे तो हम जितने भी लोग जाएंगे पार्लिमेंट हाउस के सामने हम खुदकशी करने के लिए तयार हैं हम खुदकशी करेंगे ताकि अगर हम मर जाएंगे आने वाले पीडी को उसका बिन्फित मिलेगा इसलिए वापे सडकों पर आ गए हैं कि बात सुन लीजिए अब आइस्ता आइस्ता अलग लग जगाओं पर जाया जाएगा क्योंकि कब से बात हो रही है बात सुनी नहीं जा रही है अब अलग लग जगाओं पर जाया जाएगा सुनाया जाएगा कि भाइया भगा सिंग जी की बात याद आती है कि भाईया जब भी कہीं जाये एक ठमाका कीजिए ठमाके से ही बात जो है वो कानों तक पहुचती है तो अब इनहों ने सोचा है कि वो ठमाका ये होगा अलग-अलग जगाओं पर जाएंगे गैराफ करेंगे गहराफ करने के बाद कहीं ना कहीं जो है अब शायद बात सुनी जाए अगर तब भी ना सुनी गई तो सीज़ा चंदरमंचर यहां पार्लीमेंट अगर पार्लीमेंट तक हम पांच गए तो वहां सिरफ और सिरफ खुशकुशी ही हो गया हम लोगों को कुछ नहीं मिलेगा सो कोई बात सुनने को तयार भी है या नहीं अब ये तो आने वाला समय ही बता पाएगा पर हर जगा पर बात यही है हर जगा की मारम पिटी यही है कि भाई यह आसड़कों पर आएंगे बात चित करेंगे और बात चित पिर भी सुनी नहीं जाएगी यह क्या हाल हो रहा है हमा पारे जम्मो कश्मीर का आप क्या लगता है अपनी नाए कमेंड बॉक्स में जरूर रखिएगा बने दिये जम्मो परिवर्तिन के साथ मुझे और ओई जी को दीजिए इसाज़त नमस्कार